हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर आपको सारी चीज़ें जेन्युइन मिलेंगी। और अगर आप टीचिंग लाइन से हैं तो ये चैनल आपके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट रहने वाला है। तो साथियों, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट लेकर आया हूं। जैसा कि आप जानते हैं कि English की हमने एक न्यू सीरीज स्टार्ट कर रखी है, तो आज हम टॉपिक करेंगे English Alphabet. तो English Alphabet होते क्या हैं? सबसे पहले साथियों, हमें जो Alphabet है उनको समझना जरूरी है। तो there are 26 letters in English, these letters are said English alphabets. English में 26 लेटर्स होते हैं हमारे, ये आपको पता होगा। जो A to Z होते हैं वो कितने होते हैं? 26 होते हैं। तो जो ये 26 लेटर्स होते हैं, ये लेटर्स ही क्या होते हैं? English Alphabets होते हैं। या सिंपल शब्दों में मैं आपको बताऊं, the smallest unit of any language is called alphabet. किसी भी भाषा की सबसे छोटी जो यूनिट होती है वो क्या होती है? Alphabet. वर्ण, वर्ण आपको पता होगा, वर्ण क्या होते हैं? किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम क्या बोलते हैं? वर्ण बोलते हैं। तो English में क्या है? There are 26 letters in English and these letters are said English alphabets. इसके बाद there are two types of English letters. English में क्या होते हैं? दो तरह के लेटर्स होते हैं, two types of English letters या Alphabets. कैपिटल लेटर्स जैसे हम लिखते हैं ये ए बी सी डी, बड़ी जो ए बी सी डी होती हैं। स्मॉल लेटर्स जो छोटे होते हैं, इस टाइप से उनको लिखते हैं। तो साथियों आपको पता होगा जो A to Z होते हैं वो कितने Types के होते हैं? दो Types के होते हैं, कैपिटल लेटर्स, स्मॉल लेटर्स, मतलब छोटी, छोटे जो वर्ण होते हैं और एक होते हैं बड़े, जो बड़े टाइप में लिखते हैं, एक छोटे टाइप में लिखते हैं। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको बता देता हूं। While writing in 4 lines copy, जो 4 लाइन की कॉपी होती है, अगर हम, हम उसमें राइट कर रहे हैं तो कैसे कैसे राइट करेंगे ये आप ध्यान दें। In the middle of 2 lines, जो बीच की 2 लाइनों में आते हैं Alphabets वो कौन कौन से हैं? A C E I M N O R S U V W X.
साथियों, ये जो Alphabets हैं ये कहाँ आते हैं? बीच की दो लाइनों में आते हैं। ये आप ध्यान दें, जैसे ये बीच में मैंने लिख के भी बता रखा है यहाँ पे, ये आप देख सकते हैं ए सी ई। मान के चलो आपके पास चार लाइन वाली कॉपी है, तो चार लाइन वाली कॉपी में ये कहाँ पे आएंगे? बीच में आएंगे। ए सी ई इस टाइप से बीच की दो लाइनों में आएंगे। जो मिडिल की टू लाइन्स है ना, उनमें ये आएंगे। इसके बाद है in the first three lines, जो पहली तीन लाइन है उनमें कौन कौन से आएंगे? B D H K L T. ये जैसे इसमें मैंने एग्जाम्पल भी दे रखा है, बी डी एच, इस टाइप से वो आएंगे। इसके बाद इन लास्ट थ्री लाइंस, जो लास्ट की तीन लाइन होती है उनमें कौन से आएंगे? G J P Q Y Z, जैसे मैंने लिखा हुआ है इस पे जी जे पी इस टाइप से। तो साथियों ये कहां पे आएंगे? लास्ट की तीन लाइन में। इसके बाद इन ऑल फोर लाइंस, मतलब चारों लाइनों में कौन से आएंगे? एफ। एफ इस टाइप से आएगा चारों लाइनों में। तो साथियों उम्मीद करता हूं कि ये पॉइंट आपको बिल्कुल समझ आए होंगे। एक बार दोबारा मैं आपको लाइट बता देता हूं कि English में क्या होते हैं, English alphabets होते क्या हैं। जो हमारे 26 लेटर्स होते हैं वही क्या होते हैं, English alphabets होते हैं। या किसी भी भाषा की सबसे छोटी इकाई को हम क्या बोलते हैं, Alphabets बोलते हैं। और जो Alphabet होते हैं वो कितने Types के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, कैपिटल लेटर्स और स्मॉल लेटर्स। इसके बाद अगर हम चार लाइन की कॉपी में हम लिखते हैं तो जो पहली दो लाइन है उनमें कौन से Alphabet आएंगे, ये मैंने आपको बता दिया, A C E I M N O R S U V W X, और एग्जाम्पल भी दे दिया, इस टाइप से आप कर सकते हैं। इसके बाद फर्स्ट थ्री लाइंस, जो पहली तीन लाइन है उनमें कौन से आएंगे, B D H K L T, और लास्ट की तीन लाइन में G J P Q Y Z, और जो सारी लाइन में आएंगे वो कौन सा है, एफ। तो साथियों उम्मीद करता हूं कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आई होंगी। ये बिल्कुल बेस से मैं आपको करा रहा हूं, आगे आपको और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स देखने को मिलेंगे। तो साथियों इससे आगे मैं आपको, जिसको English पढ़नी नहीं आती, हिंदी आती है लेकिन English नहीं आती, उसके लिए गारंटीड एक अच्छी मैं वीडियो लेके आने वाला हूं। तो साथियों अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें। Good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।